हुश हुश। कहानी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। भयंकर आंधी थी, उनकी नाव डूब रही थी। उसमें जो तीन आदमी थे, लकड़ी के पाटे की सहायता लेकर थोड़ी देर बाद एक द्वीप पर पहुंचे, जहां कोई रह नहीं रहा था। उस द्वीप में फलों से लदे कितने ही वृक्ष थे। एक छोटी सी नदी थी। उन नदी में अनगिनत मछलियाँ थीं। उन्हें खाते हुए, जुआ खेलते हुए वे तीनों वहीं रहने लगे। उन तीनों में से एक था ग्राम प्रमुख, दूसरा किसान और तीसरा था एकदम आवारा। एक दिन जब वे तीनों समुद्र के किनारे जा रहे थे, तब ग्राम प्रमुख को रेत में एक बोतल दिखाई पड़ी। किसान ने उसे उठाकर अपने हाथ में लिया। आवारा ने उसके ढक्कन को निकाला। लंबे अरसों से उसी में बंद भूत ठठाकर हंसता हुआ बाहर कूद पड़ा। उसे देखकर तीनों भागने लगे। भूत ने उन्हें रोकने के लिए कहा और कहा, आप लोगों ने मुझे बोतल से निकाला है, इसलिए आप लोगों की इच्छाएं पूरी करूंगा। तुम तीनों अपने मन में एक एक इच्छा सोच लो। ग्राम प्रमुख ने अपने मन में सोच लिया, ग्रामवासियों के झगड़ों का निपटारा करने के लिए मुझे तत्क्षण ही गांव पहुंचना है। भूत ने तत्क्षण ही हुश कहा तो ग्राम प्रमुख गायब हो गया। किसान ने सोचा, फल को काटने का समय आ गया, अच्छा होगा मैं अपने खेत में रहूं। भूत ने हुश कहा तो किसान भी गायब हो गया। आवारा ने सोचा, जुआ खेलने वे दोनों भी यही रहे तो कितना अच्छा होगा। भूत ने कहा हुश हुश। तीनों यथावत समुद्र के किनारे थे। अब भूत गायब हो गया।